डियर स्टूडेंट, आप लोग का स्वागत है आपके अपने चैनल SRS classes में। और जी हाँ विद्यार्थियों, मैं आज आप लोग को बता दूं कि जो लास्ट figure of speech है Onomatopoeia, हाँ इसे क्या बोलते हैं, Onomatopoeia, इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो Onomatopoeia है इसे हिंदी में बोलते हैं ध्वनि सूचक अलंकार। देखिए ध्वनि सूचक मतलब इससे ही ये निष्कर्ष निकल जा रहा है कि जरूर इसमें ध्वनि की बात आएगी। तो चलिए देखते हैं आखिर इसकी डिफिनीशन क्या है। तो in this figure of speech, in this figure of speech the sound suggest the sense or meaning. यहाँ पे देखिए in this figure of speech, यहाँ पे कामा लगाना जरूरी है। The sound suggest the sense or meaning, कि जो इस अलंकार में शब्द की आवाज से अर्थ का बोध होता है। जो ये अलंकार है ना, इस अलंकार में शब्द, इस अलंकार में शब्द की आवाज से अर्थ का बोध होता है। तो चलिए अब इतना तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अभी आपको एकदम क्लियर समझ में नहीं आ रहा हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि जैसे जो ये अलंकार है ना, इसमें जो शब्द की आवाज है उसी से अर्थ का बोध होता है। जैसे देखिए साधारणतः इसमें भिन्न भिन्न पक्षियों, जानवरों तथा वस्तुओं की ध्वनि के लिए अंग्रेजी में भिन्न भिन्न शब्दों का प्रयोग किया जाता है। इन शब्दों से संबंधित ध्वनि को भी जाना जा सकता है। कोई जरूरी नहीं है कि जानवरों के ही आवाज को, पानी की आवाज मतलब ध्वनि, किसी भी चीज की आवाज, मान लीजिए सांप ही सिसाया और पक्षी का चहचहाना और मान लीजिए पानी का गिरना और आवाज करना, बारिश आने पे आवाज करना, मतलब ध्वनि का कहीं भी मैटर आता हो तो ध्वनि मैटर को ही Onomatopoeia ध्वनि सूचक अलंकार कहते हैं। तो चलिए एक बार मैं आप लोग को और क्लियर कर दूं, इस अलंकार में जो शब्द की आवाज है उसी से अर्थ का बोध होता है। साधारणतः भिन्न भिन्न पक्षियों, जानवरों तथा वस्तुओं की ध्वनि के लिए अंग्रेजी में भिन्न भिन्न शब्दों का प्रयोग किया जाता है। देखिए मैं आपको बता दूं कि कोई जानवर तो हर जानवर बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर जानवर का एक ही मीनिंग है बोलने का, हर जानवर का अलग अलग है। जैसे देखिए दी कैट म्यू मतलब बिल्ली म्याऊ म्याऊ करती है, और जो कुकू मतलब कोयल बोलती है, तो सारे की जो मतलब स्पीक करने को बोल, जानवरों को बोलने का तरीका है उसका अलग अलग मतलब अलग से मीनिंग दिया गया है। जैसे मान लीजिए दी स्नैक ही सेज, तो इस प्रकार आपको यदि आपको मान लीजिए अगर एक एग्जाम्पल दे दे और पूछे कि आखिर कौन सा figure of speech है, तो अगर Onomatopoeia है तो उसे आप किस तरह पहचानेंगे। तो Onomatopoeia को पहचाने का आसान तरीका कि जरूर उसमें कोई ध्वनि सूचक आएगा। ध्वनि सूचक मीन्स मैं क्लियर कर दूं, ध्वनि सूचक अर्थात उसमें ध्वनि रहेगी, ध्वनि पक्षी के बोलने की, पानी के गिरने की, मतलब किसी भी ऐसी चीज होगा जिससे उसमें आवाज प्रदर्शित होगा।
तो चलिए अब देखते हैं इसका कुछ एग्जाम्पल। जैसे मान लीजिए दी कैट म्यू, जो बिल्ली है वो म्याऊं म्याऊं करती है, तो बिल्ली के बोलने को दी कैट म्यू। तो ये कौन सा figure of speech है? Onomatopoeia. और जो सेकंड figure of speech है उसे हम बोल सकते हैं, मतलब सॉरी, जो सेकंड एग्जाम्पल है वो कुकुज सी यू। तो देखिए यहीं पे कोयल जो बोलती है मीठी बोली, उसे कुकुज को बोलते हैं, कु। और जो, जो चलिए जो नेक्स्ट एग्जाम्पल भी इसे दे सकते हैं Onomatopoeia में, दी स्नैक हिसेज, जो सांप है वो सांप क्या करता है? सांप फुफकारता है। जैसे मान लीजिए कहीं हिस की आवाज आती है ना, तो उसे भी, तो मान लीजिए इसमें हर देखिए जो भी मतलब जानवर की बोली है उसका अलग-अलग इंग्लिश मीनिंग निर्धारित किया गया है। तो इस प्रकार, और मान लीजिए जैसे एक और एग्जाम्पल दे दूं, नहीं तो आप लोग को लगेगा कि केवल जानवरों की बोली को ही मतलब इसके अंतर्गत लिया जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ध्वनि को लिया जाता है, ध्वनि मतलब आवाज को। तो चलिए पानी की बूंदें जब गिरती हैं बारिश की, तो उसे भी हम बोल सकते हैं कि ये कौन सा figure of speech है, ये Onomatopoeia है। जैसे देखिए friend, I heard the water lapping on the crag, I heard the water lapping on the crag, इसका मतलब मैंने क्रैग पर पानी की बौछार सुनी। तो बौछार आया तो उससे क्या हुआ, ध्वनि निकला कि नहीं निकला? तो इस प्रकार कौन सा हुआ, ध्वनि सूचक अर्थात Onomatopoeia figure of speech. और चलिए जो अब तो आप लोग का figure of speech एकदम समाप्त हो गया। और ट्वेल्थ के नजरिए से मैं बता दूं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यदि आप ये सातों figure of speech पढ़ के जाते हैं एग्जाम में, तो आप लोग का चार नंबर फिक्स्ड है, एकदम फिक्स्ड है, कोई नहीं फोर मार्क्स आपका कोई नहीं कट कर सकता, एकदम टोटल में टोटल। इसमें राइटिंग मार्क्स भी नहीं कटेगा क्योंकि ये इसमें गणित की तरह नंबर मिलता है figure of speech में। और जो नेक्स्ट वीडियो बनाई जाएगी वो इसके लिए आप बताया जाएगा कि आपको उसमें कुछ एक्सरसाइज दिए रहेंगे, उसको आपको समाप्त करना रहेगा। तो धन्यवाद।